Hi everyone, welcome back to the new swing trading video. And आज के वीडियो में हम लोग swing trading stocks तो देखने ही वाले हैं, बट साथ ही साथ मैं एक स्टॉक पे आपकी नज़र डलवाना चाहूँगा जिसका नाम है आवाज़ फाइनेंशियर्स। अब अगर इसका आप चार्ट चेक करोगे ना तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे वीकली चार्ट लगा के रखा है। एंड एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि ये स्टॉक मैंने ऑलरेडी swing trading community में शेयर कर दिया था, जो कि हम लोग की WhatsApp Community है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे जो भी होना था सब हो चुका है। मैं इस समय आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ये वाला स्टॉक क्योंकि इसका असली पोटेंशियल यहाँ पे रिलीज हो सकता है अगर यहाँ से एक और ब्रेकआउट आता है तो। सो, सबसे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहूंगा कि मैंने इसको शेयर क्यों करा था। तो ये है इसका वीकली चार्ट। फंडामेंटल्स में अभी हम लोग नहीं जाने वाले हैं, जब मैंने WhatsApp पे शेयर करा था तो इसके फंडामेंटल्स भी साथ में शेयर कर दिए थे। सो, यहाँ अगर आप देखोगे तो हो क्या रहा है, 2019 की एक ट्रेंड लाइन है जिससे स्टॉक बार बार सपोर्ट लेके बाउंस बैक करता है। बट अभी ये स्टॉक जहां पे आपको मिल रहा है वो इस ट्रेंड लाइन के भी नीचे मिल रहा है, मतलब बहुत ज्यादा डीपली डिस्काउंटेड प्राइस पे आपको ये स्टॉक मिल रहा है। करेंटली 60% आपको ऑल टाइम हाई से नीचे दिखेगा ये वाला स्टॉक। तो क्या स्टॉक में कोई फंडामेंटल वाइज प्रॉब्लम है, ये आप लोग जाके खुद से भी चेक कर सकते हो। मेरे हिसाब से मुझे इतनी बड़ी कोई प्रॉब्लम दिखी नहीं थी कहीं। एंड यही रीजन था कि मैंने खुद इस स्टॉक में 1400 के आसपास अपनी बाइंग खुद बना ली थी। बट अभी क्या अच्छी चीज हो रही है, ये अगर आप लोग डेली चार्ट पे देखोगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे आपको देखने को ये मिलेगा कि अभी तक ये स्टॉक ने अपना कोई भी प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं करा था, बट फाइनली अगर आप लास्ट डे की कैंडल देखोगे तो आपको यहाँ पे एक ब्रेकआउट आता हुआ दिखेगा और स्टॉक ने पहली बार अपने प्रीवियस हाई के ऊपर क्लोजिंग दे दी है। बट इससे हम लोगों को उतना फर्क नहीं पड़ता बिकॉज हम लोग पहले ही एंट्री कर चुके हैं एंड अच्छे खासे प्रॉफिट में ऑलरेडी हैं। और आपको मैं स्क्रीनशॉट्स यहाँ पे जरूर दिखा दूंगा। बट अभी हम लोग को क्या करना चाहिए, क्या अभी भी स्टॉक में पोटेंशियल है? तो बिल्कुल मेरे हिसाब से पोटेंशियल है। स्टॉक अच्छा खासा यहाँ से और रनअप हम लोग को दिखा सकता है। रीजन ये है कि फंडामेंटल्स काफी ज्यादा अच्छे हैं स्टॉक के एंड स्टॉक इस समय बहुत ज्यादा बीट एंड डाउन प्राइसेस पे आपको मिल रहा है। तो अगर आप लोग बाई करना चाहो आप लोग कर सकते हो, बट थोड़ा सा संभल के करिएगा बिकॉज जो करेंटली कैंडल बनाई है स्टॉक ने काइंड ऑफ आपकी एक प्रॉफिट बुकिंग कैंडल है, क्योंकि ये जो आप ट्रेंड लाइन देख रहे हो ये वीकली ट्रेंड लाइन है एंड इसी ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन देके स्टॉक इसको रिटेस्ट करने आ सकता है। तो ये जो कैंडल है ये हो सकता है एक रिटेस्ट कैंडल हो, तो अगर यहां से स्टॉक नीचे जाना शुरू करे तो अवॉइड करिएगा स्टॉक। बट अगर इसका ब्रेकआउट दे देता है स्टॉक, इस कैंडल का ब्रेकआउट दे देता है, तो आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट भी कर सकते हो स्टॉक में एंड एक छोटा मोटा स्विंग ट्रेड भी ले सकते हो। जो भी यहाँ पे एंटर करना चाहते हैं उनके लिए जो मिनिमम स्टॉप लॉस होगा मेरे हिसाब से आपको 1400 का स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा, क्योंकि आप एक लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो। अगर आपको स्विंग ट्रेड करना है तो आप चाहो तो ब्रेकआउट कैंडल का भी लो रख सकते हो, वो उतना ज्यादा मैटर नहीं करेगा। तो मैंने आपसे ये क्यों कहा था कि इसका ट्रू पोटेंशियल अनलॉक हो सकता है, क्योंकि ये अगर आप एक पैटर्न देखोगे इसको हम लोग बोलते हैं फॉलिंग वेज पैटर्न, एंड अगर इसका ब्रेकआउट आ जाता है तो स्टॉक एक अच्छा खासा आपको मूव दिखा सकता है यहाँ से ईजिली 20% तक का। तो आई होप कि आपको पहला स्टॉक पसंद आया होगा एंड जो लोग होल्ड कर रहे हैं उन्हें एक अपडेट मिल गया होगा स्टॉक के ऊपर। अब चलते हैं हम लोग फाइनली अपने फर्स्ट स्टॉक पे जो मैं आपको swing trading के लिए यहाँ पे देने वाला हूँ। सो आप लोग चाहो तो इस स्टॉक को अपना सेकंड स्टॉक भी मान सकते हो, क्योंकि पहला स्टॉक भी आपको वॉचलिस्ट में तो ऐड करना ही करना है। अब ये स्टॉक का नाम क्या है तो आप देख सकते हो केमप्लास्ट नाम है इस स्टॉक का। वीकली चार्ट में आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। एनालिसिस शुरू करने से पहले मैं सच में चाहता हूँ कि आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड जो सैटरडे का वीडियो होता है जिसमें मैं निफ्टी और पूरे मार्केट का एनालिसिस करता हूँ उसको प्लीज इस समय स्किप मत करिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है वो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोग मिस ना करें उस वीडियो को। तो चलिए फाइनली यहाँ पे देखते हैं हो क्या रहा है। सबसे पहले मैं आपको रेजिस्टेंस दिखाना चाहूंगा जो कि 500 का लेवल है।
एक यहाँ पे साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस भी है और साथ ही साथ यहाँ पे टेक्निकल रेजिस्टेंस भी आपको देखने को मिल रहा है। एक नीचे आपको ट्रेंड लाइन दिख रही होगी, तो इस ट्रेंड लाइन पे अभी उतना हम लोग ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि करेंटली स्टॉक अपने ब्रेकआउट लेवल के आसपास आया है, ना कि सपोर्ट लेवल के आसपास। तो करेंटली स्टॉक का प्राइस क्या चल रहा है अगर आप देखोगे 443। अब यहाँ पे काफी लोग कहेंगे कि सर यहाँ पे भी तो स्टॉक ब्रेकआउट देने आया था, तब आपने यहाँ पे सजेस्ट क्यों नहीं करा था? तो इसका सबसे बड़ा रीजन मैं आपको डेली चार्ट पे दिखाना चाहूंगा। तो यहाँ पे मैंने डेली चार्ट को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे आपको मूविंग एवरेजेस देखने को मिल जाएंगे। तो ये है आपका ब्लैक वाला, ये आपका 200 मूविंग एवरेज है। ये जो आपको ब्लू वाला दिख रहा है ये आपका 50 मूविंग एवरेज है और ये दोनों के दोनों एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हैं, तो प्लीज इसका ध्यान रखिएगा। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो क्या हुआ, जब फर्स्ट टाइम स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया था तो इसका 200 ईएमए ऊपर था, 50 ईएमए नीचे था, तो जिसका मतलब यही होता है कि स्टॉक इस समय बेयरिश है क्योंकि अपने 200 मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है। उसके बाद क्या हुआ, स्टॉक जब ब्रेकआउट देने के लिए आया तो अपने 200 मूविंग एवरेज से रिजेक्शन लेके वापस से स्टॉक नीचे चला गया एंड ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया। बट इस बार अगर आप देखोगे तो क्या हो रहा है, अगेन स्टॉक अपने सेम लेवल्स पे आया, बट यहां पे अगर आप देखोगे तो 50 ईएमए ने 200 मूविंग एवरेज को क्रॉस करा है, जिसको हम लोग गोल्डन क्रॉसओवर भी बोलते हैं। बट उसमें मेरा ज्यादा भरोसा नहीं है, मेरा भरोसा इसमें है कि स्टॉक अपने 200 मूविंग एवरेज के ऊपर सस्टेन भी कर रहा है और साथ ही साथ 50 ईएमए के ऊपर भी स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है। अब यहाँ पे मेन चीज क्या होगी देखने लायक, वो ये रहेगी कि अगर स्टॉक अपना प्रीवियस लो ब्रेक नहीं करता है, अगर आप यहाँ पे एक अच्छा फॉर्मेशन देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि स्टॉक ऊपर गया, एक लो क्रिएट करा, फिर स्टॉक ने नया हाई क्रिएट किया, एक लो क्रिएट करा, फिर एक नया हाई क्रिएट करा एंड अब वापस से नीचे आया है। तो अगर अपना प्रीवियस लो ब्रेक कर देता है तो आपको ये स्टॉक कंप्लीटली अवॉइड कर देना है। उसके बाद हम लोग कभी पिक कर सकते हैं जब अच्छे लेवल्स पे मिलेगा। बट अभी के लिए यहाँ पे मुझे एक अपट्रेंड देखने को मिल रहा है, तो अगर कोई बाई करना चाहता है तो इस डोजी कैंडल के ऊपर बाई करने के बारे में सोच सकता है। अगेन ये एक रिस्की स्टॉक हो सकता है, तो अपना एनालिसिस जरूर करिएगा। एंड अगर इस डोजी के ऊपर स्टॉक क्लोजिंग दे देता है तो ज्यादा बेटर रहेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि स्टॉक काफी ज्यादा वॉलेटाइल है। आप देख सकते हो कितना वॉलेटाइल रहता है स्टॉक, तो ये ऊपर जाके वापस नीचे क्लोज भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपकी एक फेक ब्रेकआउट की वजह से एंट्री बन सकती है। तो स्टॉक में तब एंटर करिए जब एक क्लोजिंग आ जाए। एंड जो अल्ट्रा सेफ प्ले करना चाहते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट टाइम होगा एंट्री करने का जब स्टॉक अपना 500 लेवल का ब्रेकआउट दे देगा। अब वो आने वाले एक हफ्ते में देगा या दो हफ्ते में देगा, ये स्टॉक पे डिपेंड करता है, देगा कि नहीं देगा ये भी हम लोग नहीं जानते हैं। बट स्टिल अगर आप वॉच लिस्ट में रखना चाहते हो अपने तो रख सकते हो। स्टॉक में मुझे सब कुछ अभी अच्छा लग रहा है। अगर आप फंडामेंटल्स चेकआउट करके ट्रेड करते हो तो एक बार वो भी चेक कर लीजिएगा। अब हम लोग चलते हैं अपने आज के थर्ड स्टॉक के ऊपर। नाउ हम लोग के आज के थर्ड स्टॉक का नाम है एसबीआई कार्ड्स। और जिस तरीके से मार्केट यहाँ पे मूव कर रहा है, मेरा यहाँ पे पूरा फर्ज बनता है कि मैं आपको सिर्फ ट्रेडिंग के stocks ना दूं, साथ ही साथ लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट के भी stocks दूं, क्योंकि अगर मार्केट अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक करके ऊपर जाएगा तो ऐसी अच्छी कंपनीज जो इस समय आपको अच्छे लेवल्स पे मिल रही हैं, ये भी एक अच्छा खासा बूम दिखा सकती हैं और अपने ऑल टाइम हाई तक जा सकती हैं। ऑन the other hand अगर मार्केट नीचे की तरफ गिरता है तो ये कंपनीज उतना ज्यादा नहीं गिरेंगी क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत ज्यादा करेक्ट हो चुकी हैं। तो सबसे पहला स्टॉक है हम लोग का लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के ध्यान से अगर आप देखना चाहो तो उसका नाम है SBI cards. And overall आज का हम लोग का ये थर्ड स्टॉक है, तो इसमें आप ट्रेड भी कर सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट भी कर सकते हो। तो स्टॉक में ऐसा क्या खास हो रहा है जो मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ स्टॉक को, तो सबसे पहले अगर आप स्टॉक में देखोगे तो स्टॉक 750 के आसपास ओपन हुआ था एंड वहीं से एकदम शार्प गिरावट आ गई थी ड्यू टू कोविड रीजंस।
उसके बाद क्या हुआ कि स्टॉक ने अपने इस लेवल को ब्रेकआउट देके बहुत बार यहाँ पे सपोर्ट लिया है, double bottom kind of formations आपको दिखाए हैं। अभी भी स्टॉक में वही चीज हुई है कि स्टॉक यहीं से सपोर्ट लेके वापस से ऊपर जा रहा है, बट इस बार खास क्या हुआ है कि स्टॉक ने अपनी एक लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया है। ये वीकली चार्ट है तो आप समझ सकते हो कितनी पुरानी ट्रेंड लाइन होगी है जिसका अभी स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है, यहाँ पे आप सिंपली देख सकते हो। नौ रीजन मेरा शेयर करने का ये है कि हो सकता है कि इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पे स्टॉक रिटेस्ट करने आ रहा हो और यहाँ से आपको एक बूम दिख सके। तो जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए बेस्ट प्राइस रहेगा अराउंड 800 का। जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए स्विंग ट्रेड करना चाहते हैं वो लोग वेट कर सकते हैं स्टॉक का एक रिवर्सल लेने का। तो रिवर्सल का सेंस क्या होता है, जब स्टॉक अपना नीचे आए और यहाँ पे कोई डबल बॉटम फॉर्मेशन कर दे या फिर आपका कोई प्रीवियस हाई ब्रेक कर दे। फॉर एग्जाम्पल अगर अभी आप देखोगे तो स्टॉक में क्या हुआ है, काइंड ऑफ डोजी बनी है, उसके ऊपर स्टॉक ने क्लोजिंग नहीं दी है अभी ढंग से। इस वजह से मैंने यहाँ पे आपको ये नहीं बोला कि आप लोग इसे बाई कर लो, क्योंकि हो सकता है स्टॉक 50 ईएमए का रिजेक्शन लेके वापस नीचे आ जाए। तो इस वजह से जो बेस्ट प्राइस रहेगा वो 800 के आसपास का रहेगा, क्योंकि 200 ईएमए भी यहाँ पे है। एंड अगर स्टॉक नीचे आके आपको एक अच्छा बुलिश मोमेंटम शो करता है तो आप एंटर कर सकते हो। आपका स्टॉप लॉस अगेन यही एट हंड्रेड रुपीज का स्टॉप लॉस हो जाएगा अगर स्टॉक यहाँ से रिवर्स करता है तो। प्लीज एक चीज को समझा करिए, अगर कोई स्टॉक सीधे सीधे नीचे गिरते आ रहा है और उसमें कोई रिवर्सल नहीं है, फिर वो रिटेस्ट भी कर रहा हो या फिर ना कर रहा हो, तो आपको उसमें एंट्री नहीं लेनी है। रिटेस्ट का पूरा मतलब ही यही होता है कि स्टॉक अपने ब्रेकआउट लेवल पे आके वापस से बाउंस बैक दिखाए। तो जब तक बाउंस बैक नहीं आ जाता है तब तक हम लोग को एंट्री नहीं करनी चाहिए। हो सकता है कि रिटेस्ट फेल होकर स्टॉक वापस से 730 पे चला जाए, तो आप लोग यहाँ पे ट्रैप हो सकते हो। तो आपको कभी भी ट्रैप नहीं होना है। अगर आपने गलत एंट्री कर ली और आप जानते हो कि आपकी एंट्री गलत है तो आपको अपना स्टॉप लॉस लगाना है और उससे एग्जिट हो जाना है। कभी भी आपको ट्रैप नहीं होना है, अदरवाइज आपका कैपिटल लंबे समय के लिए फंस सकता है। So in the end guys, I hope कि आपको तीनों स्टॉक अच्छे से समझ में आ गए होंगे। एंड अगर आप लोग चाहो तो जुलाई मंथ की हम लोग की WhatsApp Community ज्वाइन कर सकते हो। जून मंथ हम लोग का एंड होने वाला है, तो रजिस्ट्रेशन ओपन है जुलाई मंथ के लिए। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहो, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको नंबर मिल जाएगा। एंड साथ ही साथ मैं यहाँ पे वीडियो में भी आपको नंबर शो कर दूंगा। कुल मिला के आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड डिटेल में जो आपको सारी चीज़ें होंगी वो मैं WhatsApp पे आपको क्लियर कर दूंगा अगर आप लोग मुझे मैसेज करते हो तो। So thank you so much for watching guys.